कि यहां तो इस तरह के रिल्स वीडियो यार ना इस्टाग्राम पर बहुत ही वाइरल हो रही है कर आप लोग भी कुछ इस तरह के रिल्स वीडियो बनाकर अपलोड करोगे ना अपने अकाउंट पर तो आपको भी काफी अच्छा मिलने वाला है जो गई वीडियो का भी इंट्रेस्टिंग होने वाली यह वीलिए को एक फोफ इसके लिए, आपको यह आपको यहां पर फैसुजश करanda अब आपको यहां पर एक वीडियो सलिक्ट कर लेनी है जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में देदूंगा तो simply आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना वीडियो सेलेक्ट होने के बाद गैज आपको क्या करने कि इस लेर को आगे बढ़ाना एंड गैज आपको यहाँ पर सबसे लाइस्ट में ब्लेक वाली लेर मिलेगी तो simply आपको उसे डिलेट कर देना एंड गैज आपको यहाँ पर प्लस वाले ओप्सिन पर क्लिक कर देना एंड गैज आपको यहाँ से अपनी कुछ फोटो सेलेक्ट कर लेनी है तो गैज मैंने अपनी कुछ फोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है ऑपको क्या करना है कि यहां पर फस्ट में आपको एक option मिले गा music वाला तो simply आपको उस पर click कर देना एड़ को आपको यहां बहुत sound select कर लेना sound add होने के बाद आपको यहां पर क्या करना है music पर beat add करने है आपको beat add करने के लिए आप simply क्या करेंगी को क्या करना है कि इस लेर को आके बढ़ाना एंड गैज आपको यहां पर सिंपली सिक्स सेकंड पर आ जाना है तो हमारा यहां पर सिक्स सेकंड यहां पर कम्प्लीट हो रहा है एंड गैज आपको यहां पर क्या करना कि 6.1 सेकंड पर आ जाना 6.1 सेकंड से थोड़ा सा आगे बढ़ जाना 2 सेकंड से थोड़ा सा पहले रेड कलर के बटन पर टेप करना हमारा बीट एड हो चुका है अपने को आप सेकंड बीट एड करना सिंपली जैसे मैं कर रहा हूं उस तरह से आप बीट एड कर लेना सो गैज मैं यहाँ पर अपने सेकंड बीट एड कर देता हूं यहाँ पर थर्ड बीट एड कर देता हूं सो गैज सिंपली आपको भी इसी तरह से बीट एड करना है अपनी फॉटो पर सो गैज मैंने यहाँ से 5 beats add कर लिया है and मैं यहां से tick पे click करता हूँ उसके बाद guys आपको यहां पर क्या करना है अपने beats जो अपने beats add करेते हैं वो अपनी music वाली layer है उस पर आपको simply दिखाई देंगे तो simply आपको क्या करना है कि आपके सामने एक white line नजर आएगी तो simply क्या करना है कि इस white line को हमारे first beat पर आपको add मतलब उपर लेके चले जाना उसके and guys आपको यहां पर क्या करना है कि अपनी layer पर click करना and यहां पर split wall option आपको नजर आएगा नीचे simply आपको उस पर click कर देना and हमारा जो extra part है उसको यहां से delete कर देना and guys अपने को फिर क्या करना है कि second beat पर अपनी white line को लाना and हमारी जो फोटो वाली first layer है इसको मतलब थोड़ा सा decrease कर देना इस white line के बराबर तो हमारा for मतलब यहां पर भी beat add हो चुका फिर आपको third beat पर जाना and guys फिर से आपको next photo पर क्लिक करना and इसकी size को भी थोड़ा सा decrease कर देना जितनी अपनी white line है उतना and अपन fourth वाले beat पर चलते है and यहां पर भी इसकी size को decrease करते है and सबसे last वाले beat पर चलते है so guys मैं इसकी size को यहां से decrease कर देता हूँ and हमने एक photo यहां पर extra add कर ली थे तो simply मैं इसे delete कर देता हूँ guys आगर आप चाहे तो आगए और भी photo add कर सकते हो मुझे इतनी करने तो मैं इतनी करूंगा and उसके बाद guys क्या करना है आपको इस layer को पकड़ कर थोड़ा सा zoom कर देना जूम होने के बाद guys आपको यहां पर आप effect add करने effect add करने के लिए आपको simply यहां पर क्या करना है हमारा जो photo वाला first frame मतलब layer है उसके आगए आपको एक plus वाला option दिखाए देखा तो simply आपको उस पर click कर देना and guys आपको यहां पर जूम इन वाला effect लगा देना so guys मैं यहां से जूम इन वाला effect लगा देता हूँ and आपको यहां पर नीचे एक option मिलेगा apply to all तो simply आपको उस पर click कर देना and उसके बाद आपको वीडियो एक बार play करके दिखा दे so guys आप यहां पर देख सकते हो हमारी वीडियो बहुत ही अच्छी तरीके से बन चुकी है guys अगर आपको यह वीडियो अच्छे लिग होते हैं वीडियो को like जुरूर कर देना उड़ चेनल पर नहीं होते हैं चेनल को subscribe जुरूर कर देना